तो हलो गाइस दिस टेकडाउन और आज हम बात करने वाले हैं कि हमारी जो लैप्टॉप की स्क्रीन होती है जो लैप्टॉप की स्क्रीन होती है उसके अंदर आखेकार होता क्या है ठीक है तो उसको हम डिसेंबल करेंगे आज और डिसेंबल करने के बाद देखते हैं उसके अ तो यहां पर हमारा बकरा हाजिर है यह रहा लैप्टॉप और इसकी स्क्रीन निकाल ली गई है और यहां पर बहुत साय डॉक्टर भी बैठे हुए है बड़ी मुश्किल से वीडियो बनाई है यहां बहुत साय डॉक्टर है इसी विज़े से हाथ भी बहुत साय दिख रहे होंगे जल्दी से इसक्रीन डिसेंबल हो रही है और इसके स्कूरूब खुल रहे हैं स्कूरू खुले जा रहे हैं बिचारे के यह डिसेंबल होगा अब है तो मैं इसे थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूं ताकि यह फालतु की जो हाथ वाद दिख रहे हैं यह ना दिखे और स्कूरू जल्दी से खूल गया है अब यहां पर जो में स्कूरू हो खुल चुका है ठीक है अब यहां पर जो जब भी हम इसको निकालते हैं इस फ्रेम को निकालेंगे तो इसके नीचे प्रेशर लगेगा वो थोड़ा आराम से लगाना पड़ता है क्योंकि अगर ज्यादा लगांगा तो स्क्रीन टामज हो रहेगी और स्क्रीन डामज हो रहेगी तो हमारे लाप्टोप गया कुड़े में तो इससे अराम से निकालो यहां ताकत का बल का प्रयोग नहीं होना चाहिए तो यहां पर हमने फ्रेम निकाल दिया अराम से अब जल्दी से अंदर के स्कूरू खुलेंगे अभी जल्दी से पुलते हैं यह पूरा निकाल गया है और यह निकल चुका है अब इसके अंदर जो अंजर पंजर हो दिख सकते आराम से और जो है पूरी स्क्रीन वो निकल देगी अब इस पूरे स्क्रीन को जो के से वो निकाल दिया जागा तो आखिरकार हमारा जो लैप्टॉप की जो इसक्रीन है फ्रेम से निकल चुकी है और अब इसको पीछे पल्टिंग और उसको देखते हैं कि जब भी अगर यह डामेज हो है जोती तो कहा कहा सोगती है इसके दो मेजर प्रॉलम्स होते हैं असल में अज़से निकालते है कि है आ citizen अब्लॉप किया और यह यह जो वाइट जो केबल की है इसमा जाला प्रॉब्लम्स होती है बहुत जाला प्रॉब्लम आती है जो यह जो हगी है इसे आराम से रिप्लेस किया दासकता है अब यह वाइट तो रही नहीं जिसके टो आफ चिप के नहीं बदल डालो तो यह हो सकता है और कुछ नहीं हो सकता इसका और अगर वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कर दो यार और मुझा नहीं लगता फिर्च से बोलना चाहिए तो कर दो जो करना है बुट बाय